तो दोस्तों आज 18 मई 2023 सबसे पहले हम मार्केट के ऊपर दो मिनट पहले चर्चा करेंगे, उसके बाद हम ITC की क्वार्टर फोर रिजल्ट के ऊपर चलेंगे, ठीक है। तो मार्केट में आज थोड़ा बहुत वॉलेटिलिटी था, थोड़ा बहुत करेक्शन भी देखने को मिला। अब देखिए जैसे कि कल रात साढ़े दस की वीडियो में मैं आपको क्लियर कट मेंशन किया था कि आज मार्केट के अंदर एक गैप अप ओपनिंग हो सकता है और काफ़ी बढ़िया गैप ओपनिंग आज दोस्तों मार्केट में देखने को मिला था। लगभग देखा जाए निफ्टी फिफ्टी सौ पॉइंट ऊपर ओपन हुआ था, आप देख सकते हो चार्ट पैटर्न के ऊपर। उसके बाद देखिए मार्केट में थोड़ा थोड़ा करेक्शन था और कल सेम वीडियो पे मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स भी मेंशन किया था, याद करके देखिए। अगर नीचे की तरफ करेक्शन होता है तो सबसे पहला सपोर्ट बनेगा अठारह हज़ार एक सौ का लेवल। आज कहाँ पे दोस्तों सपोर्ट मिला आप थोड़ा देख लीजिए इंट्राडे पे अठारह हज़ार एक सौ चार पॉइंट पे। तो जिस वजह से हमेशा मैं आपको बोलता हूँ मार्केट में कोई भी डिसीजन लेने से पहले प्रॉपर उसके पीछे लॉजिक को समझिए, उसके पीछे जो लेवल्स एंड सपोर्ट है उसको अच्छे से सम-, समझना, तो देखना आपको जो डिसीजन लेना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज, अ, निफ्टी के अंदर थोड़ा सा वॉलेटिलिटी भी था, थोड़ा बहुत हमें करेक्शन भी देखने को मिला और at the end Nifty fifty closing दिया अठारह हज़ार एक सौ उनतीस पॉइंट पे करीब zero point two eight percent correction के साथ। अब देखिए आज रात साढ़े दस के वीडियो पे भी सेम टू सेम कल जैसे मैं आपको अपडेट दिया था, ठीक है, आज की डेट में मार्केट में गैप ओपनिंग हो सकता है तो इसका अपडेट आज दे दूंगा रात साढ़े दस के वीडियो में, साथ में एफ एस डी एस का डेटा, ग्लोबल मार्केट का अपडेट, कुछ इंपॉर्टेंट ब्रेकिंग न्यूज़। तो दोस्तों रिक्वेस्ट करूंगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना और फॉलो जरूर करना हर एक वीडियो। फिलहाल अगर हम बात करें आज की डेट पे दोस्तों ऑटो सेक्टर में फिर से थोड़ा करेक्शन देखने को मिला, क्योंकि देखो ऑटो सेक्टर का जो बड़े स्टॉक्स है जैसे कि टाटा मोटर्स हो गया, महिंद्रा महिंद्रा बात करें, हीरो मोटोकॉर्प की बात करें या बजाज ऑटो की बात करें या मारुति सुजुकी की बात करें, बहुत ज़्यादा ऊपर चल चुका था। अब देखिए हमेशा के लिए ऊपर तो जा नहीं सकता, ठीक है, तो कहीं ना कहीं एक करेक्शन हमें देखने को मिला। तो आज फिलहाल लगभग 0.79% गिरावट में क्लोजिंग दिया। साथ ही साथ अगर हम बात करें बैंक निफ्टी, तो देखिए बैंक निफ्टी में एज सच कोई बहुत बड़ा गिरावट या करेक्शन तो देखने को फिलहाल नहीं मिला, फिर भी कोई बहुत बड़ा तेज़ी भी देखने को नहीं मिला। सेम टू सेम हमने देखा आज की रेट पे लगभग ऊपर की तरफ चौवालीस हज़ार पचास पॉइंट के आसपास थोड़ा रेजिस्टेंस फेस किया, एक दो बार इस लेवल के आसपास आया भी था शुरू शुरू में, सेकेंड हाफ में नहीं फर्स्ट हाफ में बार बार यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला और फिर से थोड़ा बहुत नीचे आके क्लोजिंग दिया आज की डेट पे तैंतालीस हज़ार सात सौ सत्तर पॉइंट पे। फिर भी अच्छी बात यह है कि जो हेवीवेट, अ, सेक्टर है निफ्टी फिफ्टी का, उसमें आज पॉजिटिव में क्लोजिंग हुआ। नेक्स्ट अगर हम बात करें फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर में भी थोड़ा बहुत, अ, पॉजिटिव में क्लोजिंग हुआ, यहाँ पे भी कोई बहुत बड़ा करेक्शन या गिरावट देखने को नहीं मिला। बट एफएमसी सेक्टर दोस्तों काफ़ी हद तक गिर चुका है, खास करके जो बड़े एफएमसी सेक्टर की स्टॉक्स है जैसे कि ITC लिमिटेड आप उठा सकते हो, आज ड्यूरिंग मार्केट में ही, अ, उसका रिजल्ट आउट हो गया था, जिस वजह से उसका इंपैक्ट भी देखने को मिल गया। IT sector शुरू में तो थोड़ा बहुत तेजी था, Infosys जैसे शेयर, विप्रो जैसे शेयर, बट क्लोजिंग दिया दोस्तों थोड़ा बहुत नेगेटिव में, जिस वजह से हमने देखा IT sector के अंदर भी हल्का फुल्का कमजोरी देखने को मिला। बाकी मेटल सेक्टर में कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं था, आधा परसेंट के आसपास गिरावट में क्लोजिंग दिया। बाकी बात करें मार्केट आज थोड़ा बहुत वॉलेटाइल भी था because of expiry था, आपको मालूम होगा आज वीकली एक्सपायरी है, ठीक है, तो जिस वजह से मार्केट हमें देखा कि एक्सपायरी के दिन थोड़ा बहुत यहाँ पे वॉलेटाइल जरूर ट्रेड करते हैं, ठीक है। एनीवे दोस्तों इसके ऊपर विस्तारपूर्वक अपडेट कल मार्केट किस तरफ रहेगा उसका वीडियो आज रात साढ़े दस की, अ, आसपास आ जाएगा, ठीक है, उसको फॉलो जरूर करना। नेक्स्ट अगर हम बात करें ITC, तो जिस वजह से आप इस वीडियो को देख रहे थे, तो फिलहाल ITC लिमिटेड का आज ड्यूरिंग मार्केट में रिजल्ट आउट हुआ। अब देखिए रिजल्ट ऐसा नहीं कि बहुत ख़राब आउट हुआ, मतलब ख़राब आया, ऐसा नहीं है, कंपनी का रिजल्ट अच्छा है। अब देखिए मार्केट कैसे रिस्पॉन्स करेगा, मार्केट का ट्रेंड किस तरफ है, वो बहुत कुछ यहाँ पे मैटर करते हैं। सेक्टर वाइज किस तरफ मूव कर रहा है, तो जिस वजह से हमने देखा कि आज सुबह से ही सेक्टर वाइज एफएमसी सेक्टर थोड़ा बहुत कमज़ोर था, जिस वजह से देखिए ITC लिमिटेड के अच्छे रिजल्ट आने के बावजूद भी इस लेवल के बाद देखिए शुरू शुरू में तो थोड़ा बहुत यहाँ पे पॉजिटिव में था, बट जब रिजल्ट आउट हुआ एकदम से करेक्शन देखने को मिला, दो परसेंट नीचे आके क्लोजिंग दिया। अब चलिए दोस्तों हम थोड़ा सा विस्तारपूर्वक यहाँ पे हम चर्चा करेंगे कि कंपनी का रिजल्ट कैसा हुआ है, मार्जिन के अंदर कितना ग्रोथ हुआ, नेट प्रॉफिट के अंदर कितना ग्रोथ हुआ। तो जैसे कि पहले से एक्सपेक्टेड भी था, लास्ट डे मैं आपको इसका एक प्रीव्यू भी दिखाया था, ब्रोकरेज कंपनी द्वारा जो एस्टिमेट किया उसको भी बीट कर दिया दोस्तों। ये देखिए लास्ट ईयर की बात करें, कंपनी का नेट प्रॉफिट का नंबर था चार हज़ार एक सौ छियानवे करोड़ रुपए। इस बार देखिए तेईस परसेंट के आसपास ग्रोथ देखने को मिला, बहुत अच्छी बात है, जो कि ईयर ऑन ईयर बेस पे। और इस बार जो नेट प्रॉफिट कंपनी का आया है यहाँ पे आप देख सकते हो पाँच हज़ार एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपए, यानी जो नेट प्रॉफिट है उसमें बहुत शानदार ग्रोथ देखने को मिला, जो कि पहले से एक्सपेक्टेड भी था कि इस बार कंपनी डिविडेंड भी काफ़ी अच्छा खासा दे सकता है। सिर्फ और सिर्फ फाइनल डिविडेंड नहीं बल्कि उसके साथ एक स्पेशल डिविडेंड भी अनाउंसमेंट कंपनी किया। फाइनल डिविडेंड रिकमेंड किया छः रुपये पचहत्तर पैसे, उसके साथ साथ स्पेशल डिविडेंड रिकमेंड किया दो रुपये पचहत्तर पैसे, मतलब दोनों अगर हम ऐड कर दें तो कंपनी ने टोटल साढ़े नौ रुपये का यहाँ पे टोटल डिविडेंड डिक्लेयर किया। अब देखिए एक रुपये फेस वैल्यू वाला शेयर है और जैसे कि आपको मालूम है फेस वैल्यू के ऊपर हमेशा डिविडेंड पे करता है, तो कंपनी इस बार क्वार्टर फोर रिजल्ट के साथ टोटल साढ़े नौ सौ परसेंट का डिविडेंड दिया है। अब इस डिविडेंड का देखिए रिकॉर्ड डेट भी कंपनी फिक्स्ड कर दिया थर्टीथ मई को। ध्यान से समझना, आप अगर ट्वेंटी नाइन्थ में या तो उसके पहले इस कंपनी का शेयर यानी ITC का शेयर खरीदारी करते हो तभी जाके आप एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे ये डिविडेंड पाने के लिए, ठीक है। अब बात करेंगे रेवेन्यू। अब ये बात भी फिक्स था कि रेवेन्यू के अंदर भी थोड़ा बहुत यहाँ पे ग्रोथ जरूर होगा, बट कोई बहुत बड़ा ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगा। लास्ट ईयर पे कंपनी की जो टोटल रेवेन्यू का नंबर था सत्रह हज़ार सात सौ चौवन करोड़ रुपए, इस बार दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेस पे सात परसेंट की ग्रोथ देखने को मिला और टोटल फिगर आया है उन्नीस हज़ार अट्ठावन करोड़ रुपए। यानी आप समझ सकते हो कंपनी का नेट प्रॉफिट बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है और रेवेन्यू की बात करें सात परसेंट इंक्रीज हुआ, तो जिस वजह से कंपनी का जो अल्टीमेटली मार्जिन है, ठीक है, जो प्रॉफिट मार्जिन है उसमें ह्यूज एक्सटेंड हमें देखने को मिला, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब देखिए ये तो हमने रेवेन्यू देख लिया, हमने देख लिया नेट प्रॉफिट के अंदर कितना इंक्रीज हुआ। अब जैसे कि आपको मालूम है कि ITC बेसिकली एक टोबैको बेस्ड कंपनी है, मतलब जो उसका जो मेन रेवेन्यू सोर्स है, ठीक है, वो है टोबैको बेस्ड बिजनेस, या आप बोल सकते हो कि सिगरेट की बिजनेस से। सिगरेट की जो बिजनेस है बीच में थोड़ा ठप पड़ गया था, सरकार ने बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा टैक्स वगैरह लगाया था, बट इस बार दोस्तों फिर से हमने देखा चंगा हो चुका है। अब देखिए लास्ट ईयर पे जहाँ पे टोबैको बेस्ड बिजनेस से टोटल रेवेन्यू आया था सात हज़ार एक सौ सतहत्तर करोड़ के आसपास, इस बार थर्टीन परसेंट के आसपास ग्रोथ देखने को मिला। ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए कंपनी के टोटल रेवेन्यू कितने इंक्रीज हुआ, सात परसेंट। ये देखिए कंपनी का टोटल रेवेन्यू कितने इंक्रीज हुआ, सात परसेंट। अब ये टोटल रेवेन्यू के अंदर जो कंपनी का मेन रेवेन्यू सोर्स है, या बोल सकते हो कि रेवेन्यू जो बिजनेस है, मतलब जो मेन, ठीक है, उसमें थर्टीन परसेंट की इंक्रीज देखने को मिला। यानी आप समझ सकते हो कंपनी का जहां से सबसे ज़्यादा पैसा जनरेट करके देता है वहां पे थर्टीन परसेंट का इंक्रीज हुआ। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें जिस वजह से एक पॉजिटिव भी इस बार हमें रिजल्ट देखने को मिला। साथ ही साथ अगर हम बात करें जो दूसरे एफएमसी सेक्टर में भी कंपनी का अच्छा खासा पकड़ है, यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा ग्रोथ देखने को मिला। तो टोटल अगर हम बात करें एफएमसी सेक्टर से भी उन्नीस परसेंट के आसपास हमें ग्रोथ देखने को मिला यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। इस बार तो टोटल नंबर आया है रेवेन्यू का एफएमसी सेक्टर से चार हज़ार नौ सौ इक्यावन करोड़ रुपए। लास्ट ईयर पे ये नंबर था चार हज़ार एक सौ अड़तालीस करोड़ रुपए। साथ में कंपनी इस बार साढ़े नौ परसेंट का डिविडेंड भी दिया। तो ओवरऑल अगर हम बात करें कंपनी का परफॉर्मेंस इस बार काफ़ी दमदार रहा, मुझे तो काफ़ी ठीक ठाक लगा। बाकी देखिए आज मार्केट कैसा रिएक्ट किया तो वो तो इंस्टेंटली है, बट साथ ही साथ ये भी आप देख लीजिए कंपनी जो एस्टिमेट था, मतलब ब्रोकरेज कंपनी द्वारा जो एस्टिमेट किया था, देखिए profit beat estimate on FMC sales margin expand, जो चीज़ मैं आपको बोल रहा था कि कंपनी का मार्जिन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है, बढ़ चुका है। साथ ही साथ जो ब्रोकरेज कंपनी द्वारा यहाँ पे एस्टिमेट भेजा था उसको भी एकदम से बीट कर दिया। तो हो सकता है कि नेक्स्ट डे मतलब कल से या अपकमिंग ट्रेडिंग वीक से शेयर के अंदर एक पॉजिटिव मोमेंटम भी जनरेट हो सकता है, ठीक है, क्योंकि आज मार्केट का भी थोड़ा प्रेशर था जिस वजह से थोड़ा करेक्शन देखने को मिला इंस्टेंटली। तो आज की डेट पे देखिए हो सकता है कि शेयर दो परसेंट नीचे जाके क्लोजिंग दिया, बट डिलीवरी काफ़ी बढ़िया देखने को मिला। फोर्टी परसेंट के ऊपर डिलीवरी का जो डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिला, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब बात करेंगे दोस्तों शेयर्स के ऊपर थोड़ा ध्यान से देखना कि नीचे की तरफ अगर करेक्शन होता है तो कहाँ तक गिर सकते हो। तो सीधी सी बात, जब हमने देखा चार सौ रुपये के ऊपर शेयर पहुँच गया था, शेयर में तो लगातार तेज़ी बना था। और अगर हम बात करें इसका जो ऑल टाइम हाई है कुछ टाइम पहले ही टच किया था चार सौ तैंतीस रुपये पे। इवन अगर आप देखोगे आज सुबह का जो परफॉर्मेंस है, शेयर करीब करीब अपने हाई के आसपास ही पहुंच गया था चार सौ बत्तीस रुपये पे, ठीक है। तो ऊपर की तरफ तो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है जहाँ पे चार सौ तीस के आसपास आप बोल सकते हो इसका ऑल टाइम हाई। नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो लगभग चार सौ से लेके आप बोल सकते हो यहाँ पे चार सौ दस के आसपास एक अच्छा सपोर्ट लेवल भी है, जो कि काफ़ी महीनों से हमने देखा था एक टाइम पे इसी लेवल के आसपास थोड़ा रेजिस्टेंस मिला था और जैसे ही ये लेवल ब्रेक करके शेयर ऊपर पहुंचा तब हमने देखा एक अच्छा सपोर्ट भी मिल रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो चार्ट पैटर्न के ऊपर, ये देखिए शेयर तीन सौ नब्बे कभी चार सौ इसी लेवल के आसपास बहुत महीनों से यहाँ पे कंसोलिडेट भी किया और रेजिस्टेंस भी मिला। अब जैसे देखिए एक महीने पहले ही अप्रैल के महीने पे ये लेवल ब्रेक करके पहुंच चुके ऊपर की तरफ, तब यहाँ पे एक अच्छा सपोर्ट भी है। तो जिस वजह से मैं आपको बोलूँगा आपका जो बाइंग रेंज रहेगा पकड़ लीजिए चार सौ रुपये के आसपास, प्लस माइनस आप पाँच पॉइंट यहाँ पे पकड़ के सकते हो, ठीक है। तो ये अल्टीमेटली मेरा जो रिकमेंडेशन रहेगा। बाकी कंपनी अच्छी कंपनी है, बड़े कंपनी है, निफ्टी का शेयर है। बाकी देखिए खुद प्रॉपर स्टडी करना, इसके ऊपर एनालाइज करना, उसके ऊपर डिसीजन लेना, ठीक है। बाकी अगर आपका कोई डाउट्स है कमेंट के थ्रू मुझसे पूछ सकते हो। फिलहाल दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।